जब आप किसी के लिए एक लंबा वक्त देते हैं और वो भी बहुत ज़्यादा मेहनत के साथ, तो उसके लिए बहुत अच्छी तरीके से जानना ज़रूरी होता है कि वो क्या है, कैसे है, उसमें क्या-क्या चीज़ें होती हैं, मुझे क्या मिलेगा, मुझे क्या करना है। तो इसके बाद अब हम ये बात करते हैं कि ऐसी वो कौन सी सर्विसें हैं जिनके लिए स्पेशल मेडिकल स्टेटस का होना ज़्यादा ज़रूरी होता है। मतलब जब आपका मेडिकल होगा, जब आप UPSC CSE का एग्जाम क्वालिफाई कर लेंगे, इंटरव्यू भी क्वालिफाई कर लेंगे, उसके बाद आपको भेजा जाएगा मेडिकल के लिए। वहाँ पर फिर मेडिकल होगा, तो ऐसी वो कौन सी सर्विसें होती हैं जिनके लिए स्पेशल मेडिकल चाहिए होता है और कौन सी ऐसी वो सर्विसें होती हैं जिनके लिए ऐसी ज़रूरत नहीं होती है। मतलब आपके अगर फिजिकल रूप से आपके लिए कोई दिक्कत है, आप देख नहीं सकते, आप सुन नहीं सकते, आप बोल नहीं सकते, फिर भी आपके लिए वो सर्विस दे दी जाएगी, मतलब उस सर्विस के आप ऑफिसर बन जाएंगे। इसके बाद इसको हम दो कैटेगरी में बांटते हैं, एक को बोलते हैं टेक्निकल सर्विसेज और दूसरे को बोलते हैं नॉन टेक्निकल सर्विसेज। तो सबसे पहले बात करते हैं टेक्निकल सर्विसेज। इसमें पांच सर्विसें आती हैं, जिसमें पहली सर्विस है इंडियन रेलवे ट्रैफिक सर्विस, दूसरी है इंडियन पुलिस सर्विस और इसके बाद इसमें तीसरी सर्विस है Delhi Andaman and Nicobar island police service और इसके बाद इसमें चौथी सर्विस आती है पौंडीचेरी पुलिस सर्विस। तो पांचवी सर्विस के बारे में बात करें तो वो है रेलवे प्रोटेक्शन फोर्स। तो ये पांच सर्विसें हैं जिनके लिए स्पेशल मेडिकल स्टेटस का होना ज़्यादा जरूरी होता है, मतलब उसके बिना आप इसमें भर्ती नहीं हो पाएंगे, इसके ऑफिसर नहीं बन पाएंगे। आईपीएस बनने के लिए भी स्पेशल हाइट, चेस्ट और भी कई सारी चीज़ें मांगते हैं, जैसे कि देखने की जो आपकी कैपेसिटी है वो बहुत बढ़िया होनी चाहिए, सुनने की कैपेसिटी बढ़िया हो, लेकिन कोई बात नहीं है। इसके अलावा भी लगभग 19 सर्विसें और हैं जिसके लिए आप एलिजिबल होंगे, तो उनको भी देखते हैं, जिनके लिए कहते हैं नॉन टेक्निकल सर्विसेज, जिसमें पहली सर्विस आती है आईएएस, दूसरी सर्विस आती है आईएफएस इंडियन फॉरेन सर्विस, तीसरी आती है Indian audit and account service, चौथी आती है इंडियन रेवेन्यू सर्विस आईआरएस जिनको बोलते हैं, इसके अलावा इंडियन सिविल अकाउंट सर्विस, इसके अलावा छठी सर्विस आती है इंडियन रेलवे अकाउंट सर्विस, सातवीं आती है इंडियन रेलवे पर्सनल सर्विस, इसके बाद आठवीं आती है इंडियन डिफेंस अकाउंट सर्विस और नौवीं आती है Indian revenue service income tax. अब इसके बाद बात करते हैं दसवीं सर्विस जिसको कहते हैं इंडियन ऑर्डिनेंस फैक्ट्रीज सर्विस। इसके बाद बात आती है ग्यारहवीं सर्विस के बारे में जिसे इंडियन पोस्टल सर्विस कहा जाता है, भारतीय डाक सेवा। और इसके बाद हम बारहवीं सर्विस के बारे में बात करते हैं जिसका नाम है इंडियन डिफेंस स्टेट सर्विस। और तेरहवीं सर्विस के बारे में अगर बात करें तो उसका नाम है Indian postal and telegraph accounts and finance service. इसके बाद चौदहवीं सर्विस के बारे में अगर हम बात करें तो है इंडियन कॉर्पोरेट लॉ सर्विस। इसके बाद पंद्रहवीं सर्विस है इंडियन इंफॉर्मेशन सर्विस, सोलहवीं सर्विस है इंडियन ट्रेड सर्विस और सत्रहवीं सर्विस है Delhi and Andaman Nicobar island civil service और अठारहवीं सर्विस है पौंडीचेरी सिविल सर्विस और उन्नीसवीं जो सर्विस है वह है armed forces headquarter civil service. तो ये जो सर्विसें हैं, जो उन्नीस सर्विसें हैं, इसके लिए स्पेशल मेडिकल स्टेटस का होना कोई कंपलसरी वाली बात नहीं है।
मतलब वो आपके अगर फिजिकल रूप से कोई प्रॉब्लम है तब भी आप इन सर्विस को ज्वाइन कर सकते हैं और एज ए ऑफिसर आपको ये सर्विसेज दी जाएंगी।